हालो दोस्तों गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माई चैनल विनी रावत प्लॉक्स कैसे हैं आप सभी लोग आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे दोस्तों हर नए दिन को हमें एक नए जोश और उस्सा के साथ स्टार्ट करना चाहिए हर दिन की कुछ अलग नए उमीदे होती हैं और हर दिन से हम कुछ नया एक्सपेक्टिशन रखते हैं और मॉर्निंग में खास करके हम यही सोचते हैं कि भगवान से यही प्रे करते हैं कि यह भगवान आज का हमारा जो दिन है बहुत अच्छे से जाए, बहुत खुशियों भरा दिन हो और बहुत पॉजिटिव रहे हम आज के दिन. साथ ही हमें हर नया दिन कुछ नया सिखाता भी है और हर नये दिन के साथ हम कुछ नए experience लेते हैं अपनी जिंदेगी में. आज के नए दिन की शुरुवात के साथ मैं यही उम्मीद रखती हूँ कि मेरा आज का दिन जो है बहुत अच्छे से जाए और मेरे साथ साथ आप सभी का जो भी मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं आप सब का भी दिन बहुत अच्छे से जाए मेरी मौणिंग क्लीनिंग आज की स्टार्ट हो चुकी है आज मुझे थोड़ी सी डस्टिंग भी करनी थी घर की तो मैंने सबसे पहले अपने जो डॉरस दे जो गुलास डॉर्स दे उनको साथ किया और मेरे जो मिरने घर में उन सारे मिरनÓ Kो मैंने साफ किया चिशे से कॉलीन से क्योंकि मिरोर्स वग embark on a. गंदे हो जाते कि य छिवे हम पाउडर वगर लगाते है या कुछ भी वहाँ पे जो हे गिर जाता है ऊड़ जाता है डस चुद जाता है पाउडर का भी हो Streep मिरोर्स जल्दी गंदे हो जाते हैं तो मैंने आज सारे घर के शीशे चमकाए और उसके बाद फिर मैंने जल्दी जल्दी पूरे घर में जारू लगाया क्योंकि जारू तो डेली लगाना ही पड़ता है, मिना उसके तो काम नहीं चलता है, कभी ये सोचो भी की, मतलब दुख तकलीप में भी अगर हम ये सोचे की आज रहने देते हैं, आज हमारी हिमत नहीं है जारू पोचा करने की, बट मन नहीं मानता है, जब तक एक बार दिन में घर में जो है जारू पोचा ना हो जाए, तो अच्छा पॉसिटिव फिलिंग नहीं आती है, भगवान का वास भी उसी घर में होता है, जो गर साफ सुत्र हो, अंदर तो जो है मैंने जारू पोचा दोनों कर लिया है, और ये मेरी छोटी बालकनी है, और छोटी बालकनी की जो ग्रिल है ना उसमें बहुत धूल मिट्टी हो रखी थी, क्योंकि भार वाला एरिया जल्दी धूल मिट्टी से भर जाता है, और आज कल थो है थोड़ा वागएरे मैं साफ करने लग गई और ये ही मेरी बालकनी का डोर भी है, ये अईरेड डोर है मैंने दो डोर लगाए वहां है एक ग्लास डोर है और ऐक ऐसमें जाली वाली लगे है, कि मच्छर बूखर एंदर एंट ना खरे करके तो इसमें भी जो है ना इसमें पिड़ा इ यह भी साफ कर दिया साथ के साथ तो सारे घर की जो है क्लीनिंग वगड़े जल्दी खतम करके और अब मैं जा रही हूं नहाने के लिए क्योंकि आजकल गर्मी का टाइम है तो बड़ा साभी कुछ काम कर लो तो हम जो है पसीना पसीना हो जाते हैं तो फिर मैंने जो है जल्द करने के लिए चड़ाया भी नहीं था क्योंकि थंडी था थंड़ा था उसका पैकेट तो मैंने सोचा बाद में इसको गरम करती हूं तो सबसे पहले मैंने जो है दूदी चड़ाने के लिए रखा गैस के उपर क्योंकि दूद ना मेरा मोसली जो है उबाल आ जाता है मैं दूद चड़ाने का यह एक फाइदा हो जाता है कि हम भूलते नहीं कि हमने गैस पे जो है दूद चड़ा रखा है अधर मुझे कि शूद के आगे ढगे म्मानी पांग पाणार करे के आगे फाले इस तरीके जो भूल हुआ हो इस तरीके से डालते बडार जो मेरे मशीन के कपड़े भी धुल जाएंगे तो वही फिर मैंने कपड़े लगाए मशीन में और तब तक जो है मेरा पानी भी गरम हो गया था कचन में हैं घर के बड़े बड़े काम होते है रुटीन के वह तो हम कर लेते हैं उसक 현is हम्पूर souvent और कोच आपते हैं यह क 선택 भी बहुत काम होता है एक क्पड़े साफ नहीं होती हैं गार् rol गंदगी कर देते हैं किचन में फिर और किचन ऐसी जगे हैं जहां पर हमें जो है हाईजीन से रहना ही पड़ता है दरवाइस मक्षियां और और आने लगती हैं तो यह सब चीजों को अवाइट करने के लिए ना तो हमें यह सब यह साफ करना बहुत ज़रूरी होता है तो वही फिर मैंने गरम पानी में इनको अच्छे से सर्फ डालके पहले रगर रगर के साफ किया ताकि इनकी जो चिकना ही है वो साफ हो जाए और उसके बाद फिर टैप वाटर से इनको जो अच्छे से साफ करके फिर मैं इनको बहार सुखाती हूँ बाहर किचन की कपड़े भी ना मैं बाहर जो कपड़ों वाली तार है उसमें भी नहीं डालती हूँ क्यों मुझे ऐसा लगता है कहीं कुछ उपर से गंदेगी वगर कुछ ना आ जाए वैसे तो मैं शीट्स वगर लगा के रखती हूँ बट मैं इनको ना अपनी जो छोटी वाली बालकनी में उसमें अंदर की साइडी इनको सुखाती हूँ या फिर किचन में ही इनको फैला देती हूँ ताकि यह वहीं सुख जाए किचन का काम मेरा ओवर हो गया है और मेरे कपड़े भी धूल चुके हैं अब तर और बहार अच्छी खासी दूप आ रही है तो मैं अज़ी से यह कपड़े भी अभी तार पर फैलाने स्टार्ट कर दिये दोस्तों आज का यह व्लॉग ना मेरा चोटा सा ही बनाया है जिसके लिए मैं माफ़े चाहती हूँ और क्योंकि इसके बाद मैंने कोई वीडियो शूट नहीं की थी तो आज की यह वीडियो बस इतनी नहीं है अगर आपको जो है मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाइ